दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube चैनल AB TECH में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ से आई हुई नई शिक्षक वैकेंसी के बारे में, जिसके अंतर्गत कुल तीन विज्ञापन जारी हुए हैं और तीनों विज्ञापन में जो पदों की संख्या मिलाकर के है वो बारह हज़ार चार सौ नवासी पद हैं। इसमें प्राइमरी टीचर, जूनियर टीचर और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसीज हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं कंप्लीट डिटेल्स इसमें आपको बताने वाला हूं कि इसके लिए क्या ELIGIBILITY CRITERIA रखा गया है। तीनों विज्ञापन की जानकारी मैं आपको इसी वीडियो में दूंगा। कौन-कौन से अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं, टेट सीटेट वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, अदर स्टेट अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि हमारे इस चैनल के माध्यम से जो भी शिक्षक वैकेंसी की अपडेट आएगी वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, ये पहला विज्ञापन है और ये विज्ञापन है सहायक शिक्षक का ई संवर्ग के अंतर्गत। अभी ई संवर्ग क्या होता है इसका मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें मैंने बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दी थी। चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, समझना चाहें तो समझ सकते हैं। अब ये देखिए, वेतन मैट्रिक्स लेवल छः के अकॉर्डिंग आपको पेमेंट मिलेगा, तृतीय श्रेणी का ये पद रहेगा। अब इसमें देखिए अलग-अलग ज़िले के नाम हैं, इन ज़िलों में आपकी भर्तियां हैं, कितनी भर्तियां हैं, किस कैटेगरी की भर्तियां हैं, यहाँ पर सारी जानकारी इस टेबल में दे दी गई है। तो आप लोग इसको अपने अनुसार समझ सकते हैं। मैं यहाँ पर बता देता हूँ टोटल पद जो यहाँ पर हैं वो सात सौ तिरानवे पद इसके अंतर्गत यहाँ पर रखे गए हैं। किसमें? सहायक शिक्षक यानी प्राइमरी टीचर ई संवर्ग में, ठीक है। और अगर बात कर लेते हैं हम लोग टी संवर्ग, तो टी संवर्ग में देखिए यहाँ पर भी अलग-अलग ज़िले के हिसाब से यहाँ पर वैकेंसी है, पुरुष महिला की वैकेंसी है और कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी है, समझ सकते हो यहाँ पर। और यहाँ पर अगर बात करें कुल पदों की तो वो है पाँच हज़ार चार सौ बानवे पद, पाँच हज़ार चार सौ बानवे पद टी संवर्ग में है और सात सौ तिरानवे पद आपके ये हैं ई संवर्ग में। तो कुल मिलाकर के छः हज़ार से ऊपर ये पद आपके बन जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर हो गई। उम्मीद करता हूँ पदों को आपने अच्छे से समझ लिया होगा। अब बात करते हैं पात्रता की शर्तों के बारे में, क्या पात्रता यहाँ पर रखी गई है। तो देखिए बताया गया, सबसे पहले तो आयु के बारे में बताया गया है कि ऐसे सभी अभ्यर्थी जो एक जनवरी दो हज़ार तेईस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष पूरी कर लेंगे और अधिकतम पैंतीस वर्ष की पूरी कर लेंगे, ठीक है, वो लोग यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। मतलब मिनिमम इक्कीस वर्ष, मैक्सिमम पैंतीस वर्ष है, पैंतीस साल से ज़्यादा होंगे तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। जो रिजर्व कैटेगरी के छा-, छात्र हैं उनको आयु सीमा में पाँच वर्ष की अधिकतम छूट मिलेगी और जो महिलाएं हैं, ठीक है, रिजर्व कैटेगरी में आएंगी, मतलब छत्तीसगढ़ की जो महिलाएं हैं उनको यहाँ पर जो है दस वर्ष की छूट मिलेगी। अब हम बात करते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो देखिए, प्राइमरी टीचर के लिए बोला गया है कि आपने हायर सेकेंडरी न्यूनतम पैंतालीस परसेंट अंकों के साथ पास आउट किया हो, मतलब ट्वेल्थ पैंतालीस परसेंट मिनिमम है। साथ में आपने डीएड कोर्स किया हो या बीएड कोर्स किया हो या बीएलएड कोर्स किया हो तो यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। ध्यान से समझना, यहाँ पर डीएलएड वर्ड नहीं लिखा है, इसका मतलब डीएलएड वाले छात्र यहाँ पर आवेदन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये तीन कोर्स ही मान्य किए गए हैं और यहाँ पर कोई भी समकक्ष अर्हता का भी मेंशन नहीं किया गया है ताक-, ताकि आप डीएलएड वाले यहाँ पर शामिल हो पाएँ, ठीक है। और यहाँ पर टीईटी प्राथमिक स्तर का भी क्वालिफाई होना चाहिए। तो ये आपके पास ELIGIBILITY CRITERIA रहेगी प्राथमिक शिक्षक बनने के लिए। अब मैंने यहाँ पर दूसरा विज्ञापन खोला हुआ है आपके सामने। यहाँ पर देखिए दूसरा विज्ञापन है और ये विज्ञापन है आपका शिक्षक का। अभी मैंने दिखाया था सहायक शिक्षक का, ये केवल शिक्षक का है और ये वेतन मैट्रिक्स लेवल एट का पद है, यानी जूनियर टीचर के लिए ये पद है उच्च प्राथमिक विद्यालयों में। तो यहाँ पर देखिए भी ई संवर्ग के अंतर्गत ये कुछ संभाग दिए गए हैं और यहाँ पर महिला पुरुष कैटेगरी वाइज वैकेंसी बताई गई है। टोटल यहाँ पर एक हज़ार एक सौ तेरह पद है ई संवर्ग में। और बात करें टी संवर्ग में तो टी संवर्ग में जी संभाग ये दिए गए हैं और इसके अंतर्गत चार हज़ार छः सौ उनसठ पद हैं। अगर दोनों को मिला लेते हैं तो लगभग लगभग, सैंतालीस, सत्तावन सौ या अट्ठावन सौ के आसपास पद आपके ये बन जाते हैं, ठीक है। तो ये भी पद अच्छे खासे हैं, अट्ठावन सौ या उनसठ सौ के आसपास टोटल पद यहाँ पर ब-, बनेंगे। अब बात करते हैं आयु सीमा, तो इसमें भी आयु सीमा जो है मिनिमम ट्वेंटी वन ईयर्स होगी, अधिकतम थर्टी फाइव ईयर्स होगी। एक जनवरी इसमें कट ऑफ डेट आपकी रहने वाली है। अगर बात करते हैं ELIGIBILITY CRITERIA के बारे में, तो यहाँ पर ELIGIBILITY CRITERIA मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि स्नातक में न्यूनतम पैंतालीस परसेंट अंक आपके पास होने चाहिए, डीएड, बीएड या बीएलएड उत्तीर्ण होना चाहिए। यहाँ पर भी डीएलएड वाले जो छात्र हैं वो आवेदन नहीं कर पाएंगे, ना ही समकक्ष अर्हता का यहाँ पर मेंशन है। और साथ में टीईटी उत्तीर्ण होना चाहिए, कौन सा, उच्च प्राथमिक स्तर का, ठीक है, यानी पेपर टू जिसको आप लोग बोलते हैं वो आपको क्वालिफाई होना चाहिए। तो ये तो बात हो गई जूनियर टीचर की। अब हम लोग बात कर लेते हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की तीसरे विज्ञापन के बारे में। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीसरा विज्ञापन आपके सामने ओपन किया हुआ है और यहाँ पर देखेंगे तो ये आपके सामने पद है, व्याख्याता पद है ये, ठीक है। ये द्वितीय श्रेणी का पद है और इसका वेतन मैट्रिक्स होगा लेवल नाइन।
अब यहाँ पर देखिए जो वैकेंसी है किस किस के लिए, सब्जेक्ट के लिए, तो ई संवर्ग और टी संवर्ग दोनों एक साथ ही दे दिया गया है। दोनों में तीन ही विषय की भर्ती है, वाणिज्य, गणित और भौतिक। इसमें भी वाणिज्य, गणित, भौतिक यानी कॉमर्स, ठीक है, इन तीन विषय की यहाँ पर भर्ती हो रही पीजीटी में, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर में। और बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, पूरा मेंशन किया गया है। अगर सभी पदों को जोड़ देते तो 432 पद यहाँ पर प्रवक्ता के हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे आयु सीमा, तो इसमें अभी आयु सीमा सेम ही है। एक जनवरी 2023 को कम से कम इक्कीस वर्ष और अधिकतम 35 वर्ष आपके पास होनी चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो यहाँ पर देखेंगे तो ये शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर बताई गई है। तो देखिए बताया गया किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से द्वितीय श्रेणी में किसी एक विषय में स्नातकोत्तर या फिर समकक्ष एवं बीएड यानी संबंधित विषय में आपका पीजी होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, कम से कम 45% नंबर आपके पीजी में होने चाहिए और जो बीएड भी आपके पास होना चाहिए। पीजीटी में बीएड तो मांगा जाता है, तो पीजीटी के लिए बीएड यहाँ पर रखा गया है। अब देखिए ये तीन विषय हैं आपका, इसमें सब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ही बता दिया गया है कि अगर वाणिज्य के लिए आप आवेदन करना चाह रहे हैं तो अकाउंटेंसी सहित वाणिज्य, कास्ट अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटेंसी मुख्य विषय रूप आपने पढ़ा हो। गणित के लिए गणित या अप्लाइड गणित आपने पढ़ा हो। भौतिकी के लिए फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिक्स या न्यूक्लियर फिजिक्स में आपका जो है किसी एक विषय में होना चाहिए, तो आप पीजीटी के लिए यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो सभी की शैक्षिक योग्यता बता दी। अब हम लोग बात करते हैं क्या टेट या सीटेट वाले अभ्यर्थी आवेदन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। अगर आप Detailed Notification को ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए एक वर्ड मेंशन किया गया है टीईटी उत्तीर्ण। टीईटी का मतलब समझ रहे हैं ना, ये टीईटी कहाँ का, छत्तीसगढ़ का। छत्तीसगढ़ सरकार ने जो टीईटी करवाया है वही वाला मान्य होगा। जो सीटीईटी है, जो सेंट्रल लेवल की तरफ से है, वो यहाँ पर मान्य नहीं होगा, ठीक है। हालांकि जो अभ्यर्थी मतलब छत्तीसगढ़ के हैं उनके केस में माना जा सकता है, लेकिन अदर स्टेट के, के केस में नहीं माना जाएगा। अब जहाँ पर वैकेंसी दी गई है वहाँ पर ये लाइन ध्यान समझ लीजिए कि सहायक शिक्षक टी संवर्ग के पदों में वर्ष 2019 में की गई सीधी भर्ती के दौरान रिक्त रह गए पद समाहित हैं। यानी जो तीनों विज्ञापन जारी किए गए इसमें यह बताया जा रहा है कि 2019 में जो भर्ती आई थी उसके बाद जो पद शेष बचे हैं वो भी इस विज्ञापन में जोड़े गए हैं। अब हम बात करते हैं क्या इसमें अदर स्टेट वाले जो भी अभ्यर्थी आवेदन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए पॉइंट नंबर एट में मेंशन किया इन लोगों ने कि पॉइंट नंबर यहाँ पर देखिए चौथा, यहाँ पर साफ तौर पर मेंशन है, आप लोग देखिए कि अभ्यर्थियों को छत्तीसगढ़ राज्य का निवासी होना ज़रूरी है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के इस पॉइंट से ये बात स्पष्ट होती है कि यहाँ पर अदर स्टेट अभ्यर्थी आवेदन नहीं कर पाएंगे, केवल छत्तीसगढ़ वाले अभ्यर्थी ही यहाँ पर एलिजिबल हो पाएंगे। ठीक है, तो अब आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।